Good day to all of you. पिछली क्लास में आप सभी ने फ़ाइल मेन्यू और एडिट मेन्यू के बचे हुए विकल्पों के बारे में सीखा था। क्या आपको याद है कि आपने कौन कौन से फॉर्मूला को सीखा था? आपने पिछली क्लास में डेट, टाइम से रिलेटेड कुछ फॉर्मूलाओं को सीखा था, जैसे कि days, week days, week in year इत्यादि फॉर्मूलाओं के बारे में सीखा था। क्लास शुरू करने से पहले आइए कुछ रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं कैल्क डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे यूज़र को सेंड करने के लिए किस ऑप्शन का उपयोग करेंगे? सेंड ऑप्शन की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को किसी भी दूसरे यूज़र को सेंड कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं अगर हमें फ़ाइल की जानकारी लेनी हो, जैसे हमा, हमारी फ़ाइल कौन सी फ़ाइल है, फ़ाइल सेव्ड है या नहीं, किस डेट को फ़ाइल सेव हुआ था इत्यादि, तो किस विकल्प का उपयोग करेंगे? इन सभी जानकारी को देखने के लिए आपको प्रॉपर्टी विकल्प का उपयोग करना होगा। क्या आप बता सकते हैं अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट के हुए बदलाव को देखना हो तो कैसे देखेंगे? आपको अपने डॉक्यूमेंट में हुए बदलाव को देखने के लिए कंपेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग करेंगे। पेस्ट स्पेशल का उपयोग क्यों करते हैं? पेस्ट स्पेशल के द्वारा आप कॉपी, कट के बाद अलग अलग फॉर्मेट में आप उसे पेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको अपनी स्प्रेडशीट को मूव, कॉपी, डिलीट करना है तो आप कौन से विकल्प का उपयोग करेंगे? इसके लिए आप एडिट मेन्यू के सीट विकल्प का उपयोग करेंगे। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें, स्प्रेडशीट की फ़ाइल को ओपन करें। आइए अब आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज की क्लास में आप सभी फ़ाइल और एडिट मेन्यू के बचे हुए ऑप्शंस का रिवीजन करेंगे और इसके साथ साथ में आप पिछले फॉर्मूलों का रिवीजन करेंगे, कुछ नए फॉर्मूलों को भी सीखेंगे। सबसे पहले आप सभी डेटा को क्रिएट करें या फिर उसमें दिखाए गए चित्र को देखकर अपनी शीट पर डेटा को बनाएँ। अब आप सभी फ़ाइल को सेव करें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं फ़ाइल को सेव कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से फ़ाइल को सेव करना सीखते हैं। सेव आप किसी भी तरीके से कर सकते हैं, shortcut command, standard tool bar या फ़ाइल मेन्यू के द्वारा। हम यहाँ पे अपने फ़ाइल को फ़ाइल मेन्यू के द्वारा फ़ाइल को सेव कर रहे हैं। फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक किया, सेव ऑप्शन को सिलेक्ट किया, एक बॉक्स आ जाएगा जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ पे कोई भी लो, लोकेशन को सेलेक्ट कर लें, जिस लोकेशन पे भी आपको फ़ाइल को सेव करनी है। हमने डेस्कटॉप को सेव सेलेक्ट किया, फिर फाइल नेम, जो भी फाइल नेम टाइप करना है वो फाइल नेम यहाँ पे टाइप करें। हमने यहाँ पे क्लास फोर टाइप किया, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर सेव पे क्लिक कर दें। सेव पे क्लिक करने के बाद ये फाइल आपकी सेव हो जाएगी। आप इसे टाइटल बार में देख सकते हैं वो फाइल सेव है या नहीं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। क्लास फोर यहाँ टाइटल बार में लिखा हुआ आ रहा है।
अगर आप मिनिमाइज करके चेक करना चाहते हैं तो अपने फ़ाइल को मिनिमाइज करें और जहाँ पे भी अपने फ़ाइल को सेव किया वहाँ पे सर्च करें। हमने डेस्कटॉप पे किया था तो डेस्कटॉप पे आप देख सकते हैं यहाँ पे क्लास फोर जो हमने फ़ाइल नाम दिया था वो यहाँ पे सेव है। तो इस प्रकार से आप अपने फ़ाइल को सेव कर सकते हैं, किसी भी लोकेशन पे फ़ाइल को सेव कर सकते हैं। टेम्पलेट विकल्प के द्वारा कुछ हेल्पलाइन नंबर को ऑर्गेनाइज करके दिखाए, जैसे कि police helpline number, women helpline number, computer Shiksha helpline number इत्यादि। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं इस विकल्प के द्वारा इन सभी कॉन्टैक्ट को कैसे लिखना है। आइए वीडियो की मदद से टेम्पलेट का उपयोग करना सीखते हैं और जानते हैं टेम्पलेट की मदद से किसी हेल्पलाइन को कैसे टाइप करते हैं। इसके लिए सबसे पहले फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करें। फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करने के बाद टेम्पलेट ऑप्शन को सिलेक्ट करें, फिर सेव को सिलेक्ट कर लें। तो ये अभी सबसे पहले सेव करने का ऑप्शन पूछेगा कि आपको टेम्पलेट कहाँ पे सेव, किस नाम से सेव करना है। तो हमने यहाँ पे हेल्पलाइन नाम से एक टेम्पलेट को क्रिएट किया, फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो ये अभी हेल्प हेल्पलाइन नंबर से टेम्पलेट क्रिएट हो गया। अब इसको टेम्पलेट में एक्सपोर्ट करने के लिए फिर से फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करें, ऑर्गेनाइज पे क्लिक करें। जहाँ पे भी आपने टेम्पलेट को सेव किया था, क्रिएट किया था, हमने माई टेम्पलेट में किया था, माई टेम्पलेट को सिलेक्ट किया, हेल्पलाइन को सिलेक्ट किया। हमने जो पहले से डॉक्यूमेंट टाइप कर रखा था ये उसी का टेम्पलेट बनेगा, क्योंकि हमें इसके अंदर हेल्पलाइन को टाइप करना है, इसीलिए हमने एडिट पे एडिट ऑप्शन को सिलेक्ट किया। तो अब यहाँ पे एडिटिंग करने का ऑप्शन आ गया। जो भी आप हेल्पलाइन टाइप करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप उसका लिस्ट बना सकते हैं। हमने यहाँ पे सेकंड सीट को सिलेक्ट किया, तो यहाँ पे हमने यहाँ पे हेल्पलाइन पहला वुमेन हेल्पलाइन नंबर यहाँ पे हमने टाइप किया वन ज़ीरो थ्री नाइन, फिर police helpline number one double zero, फिर Computer Shiksha हेल्पलाइन नंबर, यहाँ पे हमने Computer Shiksha हेल्पलाइन नंबर टाइप किया। फिर जो नंबर है वो नंबर हम यहाँ पे टाइप करेंगे। आप इस कॉलम को वहाँ पे सेलेक्ट करके इसको ड्रैग करके इसके सेल को साइज को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया।
हमने यहाँ पे इसका helpline number double nine one zero six two three double zero four हमने यहाँ पे नंबर टाइप किया। हमने जो भी लिस्ट बनाना था, आप इस तरीके से लिस्ट बना सकते हैं। फिर से फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करें, टेम्पलेट पे क्लिक करें। अगर आप इसे सेव करना चाहते हैं तो हमने यहाँ पे इसको दोबारा से हेल्पलाइन नंबर से इसको एक बार क्रिएट किया और ओके पे क्लिक कर दिया। ये ऑलरेडी पहले से था, इसीलिए हमने इसे रिप्लेस कर दिया क्योंकि उसके अंदर लिस्ट नहीं अवेलेबल था तो हमने लिस्ट बना के उसे रिप्लेस कर दिया। फिर से फ़ाइल पे क्लिक किया हमने, टेम्पलेट ऑप्शन को सेलेक्ट किया, ऑर्गेनाइज पे क्लिक किया हमने, यहाँ पे हमने ऑर्गेनाइज पे क्लिक किया, माय टेम्पलेट पे गए, जो हेल्पलाइन हमने जो क्रिएट किया था उसको सेलेक्ट किया, फिर एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देंगे। फिर ये सेव करने का ऑप्शन आएगा यहाँ पे, जिस नाम से भी आप सेव करना चाहते हैं उस नाम से इसे सेव कर दें। हमने हेल्पलाइन नाम से इसे सेव कर दिया। फिर इसे यहाँ से कैंसिल कर दें। तो इस प्रकार से ये आपका टेम्पलेट हेल्पलाइन लिस्ट बन गया यहाँ पे। आप इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं, इसको लिस्ट को आप बार बार जब भी उपयोग में लाना चाहते हैं तो आप इसे उपयोग कर सकते हैं। हमने डेस्कटॉप पे सेव किया था, यहाँ पर आप देख सकते हैं डेस्कटॉप पे ये फ़ाइल आ गई है। इसको आप डबल क्लिक करके इसको ओपन कर सकते हैं। इसका उपयोग आप कभी भी कर सकते हैं। आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे हमने ओपन किया, यहाँ पे ये लिस्ट जो हमने हेल्पलाइन नंबर लगाया था वो यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार से आप टेम्पलेट का उपयोग करके हेल्पलाइन लिस्ट को बना सकते हैं। उसका आप कभी भी बाद में फ्यूचर में इसका उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को देखकर बताएँ कि आप कौन से सीट पर काम कर रहे हैं, उसका नाम क्या है, जैसे कि sheet one, sheet two, sheet three इत्यादि। अब सीट वन जिस पे डेटा टाइप किया है उस पर टेक्स्ट फॉर्मूला की मदद से दिन और मंथ और ईयर निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो टेक्स्ट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं, वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से टेक्स्ट फॉर्मूला की मदद से डे, मंथ और ईयर को निकालना सीखते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे पहले से ही डेटा को टाइप किया हुआ है, जिसके अंदर हमने डेट भी टाइप किया हुआ है। यहाँ पे तीन अलग अलग कॉलम में हमने डे, मंथ और ईयर टाइप किया हुआ है। सबसे पहले हमें इक्वल टू टेक्स्ट हमने यहाँ पे टाइप किया, फिर हमें नंबर नंबर जो आपकी डेट है उस डेट को आप सेलेक्ट करेंगे। अब हम इस डेट में से ये जो आपको यहाँ पे डेट दिखाया जा रहा है, इसका हमें डे काउंट करना है कि कौन सा दिन था उस दिन। यहाँ पे फॉर्मेट पूछा जा रहा है, तो आपको इन्वर्टेड कोमा के अंदर स्टार्ट करना है। हमने डबल डी यहाँ पे टाइप किया, एंटर बटन को प्रेस किया तो यहाँ पे टू आ गया। जो दो तारीख था वो यहाँ पे दो तारीख यहाँ पे आ गया। अब हमें इसे दिन में कन्वर्ट करना है, जैसे कि सोमवार, मंगलवार जो भी है उसे उसमें कन्वर्ट करना है। तो हमने यहाँ पे इक्वल टू टेक्स्ट टाइप किया यहाँ पे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने यहाँ पे इक्वल टू टेक्स्ट टाइप किया, नंबर जो नंबर है वो डेट को हम सेलेक्ट करेंगे, सेमी कॉलम लगाएँगे, इन्वर्टेड कोमा जो डबल इन्वर्टेड कोमा होता है उसको हम यहाँ पे उसके अंदर फोर टाइम्स डी को टाइप करेंगे। जब फोर टाइम्स आप डी को टाइप करेंगे, जो भी उस दिन डे था उस डेट को यहाँ पे काउंट करके बताएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने ब्रैकेट क्लोज किया, एंटर बटन दबाया तो उस दिन जो भी डे था वो यहाँ पे बता दिया फ्राइडे। इस प्रकार से अगर आप सभी डेट को निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे जहाँ पे आपका पॉइंट वीडियो में देख सकते हैं वहाँ पे पॉइंटर को रख के दो बार लेफ्ट बटन दबाएँ तो ये सबको ऑटोमेटिक कैलकुलेट करके बता देगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. आप चाहे तो यहाँ पे क्लिक करके नीचे की साइड ड्रैग करके भी इनको आप काउंट कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगर आपको मंथ काउंट करना है, मंथ के लिए भी आप इक्वल टू टेक्स्ट टाइप करेंगे, नंबर की जगह जो डेट है उस डेट को आप सेलेक्ट कर लेंगे, सेमी कॉलम। अब यह फॉर्मेट इन्वर्टेड कोमा के अंदर फोर टाइम्स एम, क्योंकि हमें मंथ कर रहे हैं इसीलिए हमने यहाँ पे फोर टाइम्स एम, फिर इसे क्लोज करेंगे और ब्रैकेट को भी क्लोज करेंगे, एंटर बटन प्रेस करेंगे तो इसके अंदर जो भी मंथ है वो मंथ को यहाँ पे जो मंथ नेम है वो मंथ नेम यहाँ पे आ जाएगा जब जैसे आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्वेल्व ट्वेल्व यानी कि दिसंबर यहाँ पे मंथ आ गया। सभी डेट के अंदर आप देख सकते हैं ट्वेल्व ट्वेल्व है, तो जब आप नीचे ड्रैग करेंगे तो जितने भी डेट है उसका मंथ यहाँ पे आ जाएगा। हमने वहाँ पे डबल क्लिक किया तो ये सारे यहाँ पे दिसंबर आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब आप इसको डेट को चेंज करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे चेंज किया, उसे डिलीट करके लास्ट वाले जो डेट है उसको हमने यहाँ पे इरेज कर दिया। यहाँ पे हमने थ्री फोर्टीन टू थाउजेंड सिक्सटीन को हमने डेट को टाइप किया, तो देखते हैं हमने तीन तीन जैसे ही टाइप किया तो यहाँ पे मार्च में वो कन्वर्ट हो गया। जैसे आप डेट चेंज करेंगे, मंथ चेंज करेंगे तो वो ये चीज़ यहाँ पे चेंज होते जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से अगर आपको सिर्फ ईयर काउंट करना है कि कौन सा ईयर था, हमने एक और डेट को यहाँ पे चेंज किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने six twenty one two thousand seventeen हमने चेंज किया तो आप देख सकते हैं जो सिक्स मंथ है जून, वो यहाँ पे जून आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे डे भी चेंज हो गया। तो इस प्रकार से आप इसको आप चेंज कर सकते हैं। मंथ को काउंट करने के लिए हमने इक्वल टू टेक्स्ट, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, नंबर की जगह जो डेट है उस डेट को आप सेलेक्ट करेंगे, सेमी कॉलम लगाएँ, फिर फॉर्मेट टाइप करें। हमने यहाँ पे फोर टाइम्स वाई को टाइप किया, ईयर काउंट करें इसीलिए हमने फोर टाइम्स, फिर इन्वर्टेड जो कोमा है उसे क्लोज करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस कर देंगे। तो जो यहाँ पे ईयर है वो ईयर यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर 2016 ईयर था तो 2016 यहाँ पे ईयर आ गया। बाकी को भी आप नीचे ड्रैग करके उन सब का ईयर निकाल सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया, हमने वहाँ पे डबल क्लिक किया तो वो ईयर यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार से आप टेक्स्ट फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप दूसरे सीट पर जाएँ और इसके नाम को बदलें और यहाँ पे सीट पर पिछले क्लास के कुछ फॉर्मूलों के नाम लिखे, जैसे कि week day, is leap year, days in month, week year इत्यादि। अब आप ए वन रो में फॉर्मूलों के नाम को टाइप करें और उनके नीचे फॉर्मूलों का उपयोग करके दिखाएँ। सबसे पहले आप डेट फॉर्मूला का उपयोग करें, उसके बाद टाइम, फिर मंथ के फॉर्मूलों का उपयोग करें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं सभी कार्यों को कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीट का नाम चेंज करना सीखते हैं कि सीट के नाम को कैसे बदलते हैं। सबसे पहले जिस सीट को भी आपको नाम बदलना है उस सीट को आप सेलेक्ट कर लें। जैसे आप वीडियो में देखते हैं, हमने सीट टू को सेलेक्ट किया क्योंकि हमें सीट टू को नाम चेंज करना है, हमने यहाँ पे सीट टू को सेलेक्ट किया। हमारे पास यहाँ पर टोटल तीन सीट है तो हमने सीट टू को सेलेक्ट किया, उस पर हमने राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद रीनेम सीट, रीनेम सीट का ऑप्शन आया, हमने उस पर क्लिक किया। जो भी नाम आपको टाइप करना है वो नाम आप यहाँ पे टाइप करें। हमने यहाँ पे क्लास फोर लिखा और फिर ओके पे क्लिक कर दिया। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे जहाँ पे सीट टू लिखा था वहाँ पे अब क्लास फोर लिखा हुआ आ गया। आइए वीडियो की मदद से डे और मंथ फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। सबसे पहले आप किसी दूसरे सीट को आप सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे क्लास फोर सीट है उसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, तो हम यहाँ पे दूसरे सीट पर आ गए। यहाँ पे अब हम डेट और मंथ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे।
इसके लिए सबसे पहले हमने एक सेल के अंदर डेट को टाइप किया। जिस डेट को भी आप इंसर्ट करना चाहते हैं, जो भी आप डेट यहाँ पे लिखना चाहते हैं तो उसे आप फॉर्मूला की मदद से यहाँ पे लिख सकते हैं। इक्वल टू डेट टाइप करें। जो भी आप ईयर देना चाहते हैं वो ईयर यहाँ पे टाइप करें। हमने 2017 ईयर हमने किया, फिर हमें मंथ देना है सेमी कॉलन जो मंथ भी देना है, हमने फेब का मंथ यहाँ पे दिया टू फिर जो भी डेट देना है आपको सेमी कॉलन उस डेट को आप यहाँ पे टाइप करें। तो आप देख सकते हैं वहाँ पे थर्टी वन को टाइप किया था क्योंकि फेब के अंदर आप जानते हैं ट्वेंटी एट डेज़ होते हैं तो उसको तीन डेज़ आगे काउंट करके उसे मार्च में कन्वर्ट कर दिया। Three three two thousand seventeen यहाँ पे आ गया। अब जो हमने यहाँ पे डेट टाइप किया, उसमें से अगर हमें मंथ निकालना है कि कौन सा मंथ है तो उसके लिए हमने सबसे पहले इक्वल टू मंथ टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, उस डेट को हमने सेलेक्ट कर लिया। ब्रैकेट को क्लोज किया, क्लोज करने के बाद हमने एंटर बटन को हिट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे थ्री जो मार्च का मंथ है वो यहाँ पे आ गया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप डेट और मंथ फॉर्मूला को आप जान सकते हैं। अब आप वीकडे फॉर्मूला की मदद से पाँच पाँच दो हज़ार आठ के डेट को बताएँ कि वह कौन सा वीक था। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से वीकडे फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। हमने सेकंड सीट जिसका हमने नाम चेंज किया था, हमने उस सीट को सिलेक्ट किया यहाँ पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा सेकंड सीट सेलेक्ट है। जहाँ पे वीक डे निकालना है हमने वहाँ पे वीक डे टाइप किया, इक्वल टू को टाइप किया और वीक डे हमने यहाँ पे टाइप किया, जैसा वीडियो में देख सकते हैं। ब्रैकेट को स्टार्ट करना है, फिर नंबर, जो नंबर है नंबर की जगह आप डेट टाइप करेंगे, जो भी डेट में आप वीक को काउंट करना चाहते हैं। हमने five five two thousand eighteen, फिर सेमी कॉलम वन, आपको मंडे से डेट करना है, वीक को काउंट करना है या संडे से, वो आप करेंगे। हमने वन किया है, मतलब कि हमें संडे से टाइप काउंट करना है। फिर ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर बटन दबा देंगे। तो यहाँ से जो भी आपका वीक डे होगा वो यहाँ से काउंट करके यहाँ पे बता देगा। तो इस प्रकार से आप वीक डे की मदद से वीक को काउंट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप किसी फॉर्मूला की मदद से 1997 और 2000 में कितने वीक हैं यह बताएँ। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं वीक्स इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से वीक्स इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं।
जहाँ पे भी आपको फॉर्मूला का उपयोग करना है, वहाँ पे हम उस फॉर्मूला का पहले नाम टाइप कर लेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे वीक, क्योंकि हमें ईयर में से वीक को काउंट करना है, इसीलिए हमने वीक काउंट यहाँ पे टाइप किया। इसके नीचे हम वीक्स इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। किसी भी फॉर्मूला को सबसे पहले स्टार्ट करने के लिए इक्वल टू से स्टार्ट करना होता है, फिर उसके बाद जो फॉर्मूला नेम है वो फॉर्मूला नेम टाइप करेंगे। वीक्स, हमने यहाँ पे वीक्स इन ईयर टाइप किया, ब्रैकेट स्टार्ट। ब्रैकेट स्टार्ट करने के लिए आप शिफ्ट नाइन का उपयोग करेंगे। जो भी ईयर है वो ईयर हमने यहाँ पे टाइप किया, हमने 1997, क्योंकि हमें 1997 को वीक काउंट करने के कितने वीक हैं, इसलिए हमने यहाँ पे 1997 टाइप किया, ब्रैकेट को क्लोज किया और एंटर बटन को प्रेस कर दिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 52 वीक्स यहाँ पे आ गया। इसी प्रकार से एक और डेट है equal to weeks in year, जो भी आपका ईयर है वो यहाँ पे टाइप करेंगे। 1997 हमने वो टाइप किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर बटन हिट किया, तो 52 वीक्स यहाँ पे आ गया। जैसे कि आप जानते हैं एक साल के अंदर 52 वीक्स होते हैं, तो जो भी साल हम टाइप करेंगे यहाँ पे 52 ही आंसर आएगा। तो इस प्रकार से आप वीक्स इन ईयर फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप पंद्रह दो दो हज़ार सत्रह में से और पंद्रह दो दो हज़ार पंद्रह में से कितने दिन हैं यह किसी फॉर्मूला की मदद से निकाल कर दिखाएँ। आइए अब वीडियो की मदद से देखते हैं कि किस फॉर्मूला की मदद से डेज निकालेंगे। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं डेज को कैसे काउंट करते हैं। अगर हमें दो डेट के बीच में डेट दिनों दिन को काउंट करना है तो उसके लिए हम डेज फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले जिस कॉलम में भी आप डेट को दिन को काउंट करना चाहते हैं वहाँ पे डेज लिख दें। हमने यहाँ पे एक डेट को और इंसर्ट किया क्योंकि आप जानते हैं डेट डेज को काउंट करने के लिए हमें दो डेट की जरूरत होती है। यहाँ पे एक डेट है इसलिए हमने एक और डेट को यहाँ पे इंसर्ट किया, टाइप किया। हमने फॉर्मूला की मदद से इक्वल टू डेट एक हम यहाँ पे अलग डेट को यहाँ पे टाइप कर रहे हैं, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। हमने फिफ्टीन टू दो टू थाउजेंड सेवनटीन एक डेट को यहाँ पे टाइप किया है। आपको ध्यान में रखना है जब डेट निकालेंगे तो आपको फॉर्मूला की मदद से ही डेट को आपको टाइप करना है। अगर आपने वैसे ही डेट को टाइप किया तो हो सकता है कि फॉर्मूला काम ना करे, इसलिए हम फॉर्मूला की मदद से ही डेट को हम यहाँ पे टाइप कर रहे हैं, जिससे कि जो डेज का फॉर्मूला है वो काम करे।
हमने यहाँ पे एक और डेट को टाइप किया यहाँ पे फॉर्मूला की मदद से, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। 15 टू 2015, 15 टू 2017। तो यहाँ पे दो डेट है। अब इसके बीच में हमें डे को काउंट करना है कि कितने दोनों ईयर के बीच में कितने डेट हुए हैं, कितने दिन हुए हैं। तो हमने एक डेट को सिलेक्ट किया पहले equal to days bracket start, हमने एक डेट को सिलेक्ट किया जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, सेमी कॉलम लगाया। सेमी कॉलम लगाने के बाद सेकंड डेट को आपको सिलेक्ट करना है जिसके बीच में आपको डिफरेंस निकालना है। हमने उस डेट को भी सिलेक्ट किया, फिर ब्रैकेट को क्लोज किया। ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद आपको एंटर बटन को दबाना है। एंटर बटन को दबाने के बाद आप देखेंगे जो भी इतने इस डेट के बीच में जितने भी दिन है वो दिन यहाँ पे आ जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। 2017 और 2015 के बीच में जो भी जितने डेट हैं दो साल का, वो यहाँ पे आपको काउंट करके दिखा देगा। तो इस प्रकार से आप डेज फॉर्मूला की मदद से डे को काउंट कर सकते हैं। अब आप सभी कंपेयर डॉक्यूमेंट विकल्प का अभ्यास करें और बताएँ कि इस विकल्प से क्या होता है। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं। आइए वीडियो की मदद से कंपेयर डॉक्यूमेंट के बारे में सीखते हैं। सबसे पहले एडिट मेन्यू पे क्लिक करें, अपने पॉइंटर को कंपेयर डॉक्यूमेंट पे लेके आएँ, वहाँ पे क्लिक कर दें। जैसे आप कंपेयर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे, जो आपका फाइल है वो रिकॉर्ड मोड में ऑन हो जाएगा। जब आप उसके अंदर कोई भी एडिटिंग करेंगे, उसके लिए सबसे पहले आपको किसी फाइल को सिलेक्ट करना होगा, या आप जिस फाइल को आप कंपेयर करना चाहते हैं उस फाइल को पहले आप सेलेक्ट करें। यहाँ पे स्प्रेडशीट की एक पहले से कोई फाइल है, हमने उसको सेलेक्ट किया, ओपन पे क्लिक किया। तो उसके बाद आप देखेंगे जो भी आपने डेटा टाइप किया है वो एक रिकॉर्ड मोड में ऑन हो जाएगा। जितने भी आपने सेल यूज किए हैं, जिसके अंदर भी आप टाइप किए हैं, सारे यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि आप उसको चेंजेस करना चाहते हैं, उसको आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं, रिजेक्ट करना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट के अंदर। अगर एक्सेप्ट करेंगे तो सारे जो भी चीज़ है वो आ जाएंगी, रिजेक्ट करेंगे तो उसे रिजेक्ट कर देगा। तो इस प्रकार से ये रिकॉर्ड मोड में ऑन हो गया है। जब इसके अंदर आप कुछ भी एडिटिंग करेंगे, जो भी आप एडिटिंग करेंगे उस एडिटिंग को यहाँ पे दिखाएगा, शो करेगा कि इसके अंदर एडिटिंग हुआ है, उसे हाईलाइट करके दिखाएगा। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे हमने जितने भी एडिटिंग किया हुआ है, जो भी हमारी फ़ाइल है, उसको रिकॉर्ड मोड में ये आ गया है। उसको रेड कलर से हाईलाइट किया गया है, रेड कलर से हाईलाइट किया गया है। जितने भी सेल यूज़ हुए हैं, जितने भी कॉलम्स यूज़ हुए हैं, उन सबको रेड कलर से हाईलाइट किया गया है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इस रिकॉर्डिंग मोड से चेंज ऑप्शन, जो चेंज मोड ऑन हुआ है, उससे बाहर आने के लिए आपको एडिट मेन्यू पे क्लिक करना है, चेंजेस पे जाना है और रिकॉर्ड ऑप्शन को अनसेलेक्ट कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे, ये अनसेलेक्ट हो जाएगा, तो आप कंपेयर डॉक्यूमेंट से यहाँ से बाहर आ जाएँगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप कंपेयर डॉक्यूमेंट का उपयोग कर सकते हैं। अब आप फाइल के प्रॉपर्टीज को बताएँ, जैसे कि यह फाइल को कब सेव किया था, किस डेट को किया था इत्यादि। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो के द्वारा अपने डॉक्यूमेंट के प्रॉपर्टी को चेक करना सीखें। आइए वीडियो की मदद से प्रॉपर्टी ऑप्शन की मदद से जानते हैं कि हमारी फाइल कब सेव हुआ था और हमने किस नाम से फाइल को सेव किया था और कहाँ पे फाइल को सेव किया था। सबसे पहले फाइल मेन्यू पे क्लिक करें। फाइल मेन्यू पे क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टी विकल्प को सेलेक्ट कर लें। प्रॉपर्टी विकल्प को सेलेक्ट करने के बाद जनरल ऑप्शन जो पहला ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर आप उन सभी ऑप्शंस को देख सकते हैं कि फाइल सेव है, कब सेव किया था, किस डेट को सेव किया था, फाइल का साइज कितना है, वो सारे आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आप पूरी फाइल की जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे क्लास फोर, फाइल का नाम, टाइप, स्प्रेडशीट, लोकेशन, डेस्कटॉप, हमने डेस्कटॉप पे सेव किया इस फाइल को, साइज, जो फाइल की साइज है वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है nine point nine thousand zero one two bytes जो भी है। किस डेट को ये क्रिएट किया था, क्रिएटेड डेट, मॉडिफाइड डेट, तो आपको यहाँ पे ये सारी इन्फॉर्मेशन दिखाई देंगे। तो इस प्रकार से आप प्रॉपर्टी विकल्प की मदद से आप फाइल की जानकारी ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप प्रॉपर्टी विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब कुछ नए फॉर्मूलाओं को सीखते हैं। नेटवर्क डेज, इस फॉर्मूला के द्वारा आप दो डेट के बीच में वर्किंग डे को निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको हॉलीडे का डेट खुद से डिफाइन करना होगा। इसके लिए आप फॉर्मूला, इसके लिए फॉर्मूला होता है equal to network days bracket start, start date, semicolon, end date, semicolon, holiday. अब आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं नेटवर्क डेज फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं नेटवर्क डेज फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले जहाँ पे भी आपको नेटवर्क डेज हॉलीडेज काउंट करना है वहाँ पे आप नेटवर्क डेज टाइप करें। हमने यहाँ पे नेटवर्क डेज को टाइप किया। फिर इसके बाद equal to network डेज़ हमने यहाँ पे टाइप किया। यहाँ आप देख सकते हैं दो डेट ऑप्शन पूछ रहे हैं, start date, semi colon, end date. तो हमने जिस डेट से स्टार्ट करना है उस डेट को हमने सेलेक्ट किया यहाँ पे। उस डेट को सेलेक्ट करने के बाद सेमी कॉलम लगाएँ और तो फिर दूसरे डेट को आप सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर हमने दो डेट सेलेक्ट किया, fifteen two seventeen, three three seventeen. ये दो डेट को हमने सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, फिर एंटर बटन को हमने प्रेस कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस डेट के बीच में जितने भी हॉलीडेज हैं उसे काउंट करके यहाँ पे दिखा दिया। थर्टीन, यहाँ पे आंसर थर्टीन आ गया। तो इस प्रकार से आप नेटवर्क डेज की मदद से दो डेट के बीच में जो हॉलीडेज है उसे आप काउंट कर सकते हैं, आप हॉलीडे को निकाल सकते हैं। अगला फॉर्मूला वीक्स का है। इसके द्वारा आप दो डेट्स के बीच में वीक के दिन को निकाल सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला होगा weeks date semicolon date colon zero. अब आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं इस फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से वीक को काउंट करना सीखते हैं। हमने यहाँ पे वीक टाइप किया क्योंकि हमें यहाँ पे इस कॉलम के अंदर हमें वीक, इसके नीचे हमें वीक को काउंट करना है। हमने यहाँ पे इक्वल टू को टाइप किया, फिर वीक डे हमने टाइप किया, यहाँ पे वीक डे से हमने टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। हमें वीक्स डे टाइप करना है, यहाँ पे हमने एस नहीं लगाया था, सिर्फ वीक लिखा था, इसीलिए हमने हमें वीक टाइप करना है, इसीलिए दूसरा फॉर्मूला यूज करेंगे, वीक वीक्स ब्रैकेट को स्टार्ट, स्टार्ट डेट, जिस डेट से आपको स्टार्ट करना है और जिस डेट तक को आपको करना है उस डेट को हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पंद्रह दो दो हज़ार सत्रह इस डेट से लेके पंद्रह दो दो हज़ार पंद्रह इस डेट के बीच निकालना है। जो भी आपके पास डेट है उस डेट को आप सेलेक्ट कर लेंगे। हमने स्टार्टिंग डेट पंद्रह दो हज़ार सत्रह, इसको हमने डेट फॉर्मूला की मदद से इंसर्ट किया है। फिर सेमी कॉलम, फिर जो दूसरा डेट है तीन तीन दो हज़ार सत्रह, इसको हमने सेलेक्ट किया। दो डेट को हमने सेलेक्ट किया, यहाँ पे देखते हैं एरर शो कर रहा है। हमने दोबारा से वीक्स लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, पंद्रह दो दो हज़ार सत्रह हमने सेलेक्ट किया स्टार्टिंग डेट, सेमी कॉलम, दूसरे डेट को हमने सेलेक्ट किया, हमने लास्ट टाइम हमने यहाँ पे टाइप को नहीं किया था कि हमें किस संडे या मंडे काउंट करना है तो हमने वहाँ पे ज़ीरो टाइप किया। तो आप देख सकते हैं जो वीक है, दोनों के बीच में वीक को काउंट करके यहाँ पे बता दिया। Starting date end date semi colon आपको टाइप के अंदर ज़ीरो या वन आपको ये टाइप करना है, तभी फॉर्मूला काम करेगा। लास्ट टाइम हमने इसमें टाइप को सेलेक्ट नहीं किया था, टाइप को टाइप नहीं किया था, इस वजह से एरर शो कर रहा था। तो इस प्रकार से आप वीक की मदद से वीक को काउंट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप कुछ फॉर्मूलाओं का उपयोग आप खुद से करके देख सकते हैं, जो कि कुछ इस प्रकार से है। अब आप इन फोर फॉर्मूलाओं का अभ्यास खुद से करें और बताएँ कि इन फॉर्मूलाओं से क्या होता है। Equal to days in month thirty two two thousand twelve इसके द्वारा आप मंथ के दिन को निकाल सकते हैं, मंथ में कितने दिन हैं। Equal to hour time equal to minute time equal to second time क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, सभी अपने फ़ाइल को सेव करें, फिर फ़ाइल को क्लोज करें और कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आप सभी ने फ़ाइल और एडिट मेन्यू के विकल्पों का अभ्यास किया और इसके साथ में डेट टाइम से रिलेटेड आपने कुछ फॉर्मूलाओं का भी अभ्यास किया और कुछ नए फॉर्मूलों के बारे में सीखा।